सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। मित्रों, आज से मैं तर्कसंग्रह का पाठ आरंभ करने जा रहा हूँ। इस श्रृंखला में मैं केवल मूल ग्रंथ में प्रतिपादित विषयों पर ही चर्चा करूंगा। यद्यपि मैंने तर्कसंग्रह में प्रतिपादित अनेक विषयों पर आधारित वीडियो सामग्री का निर्माण किया है, वह सब पहले से ही यूट्यूब में उपलब्ध है और अनेक जिज्ञासुगण जिससे लाभान्वित हो चुके हैं। फिर भी किसी ग्रंथ विशेष के क्रम में आधारित न होने के कारण अधिकाधिक जिज्ञासु पर्याप्त लाभ नहीं ले पा रहे हैं। अतः मैं तर्कसंग्रह ग्रंथ को प्रस्तुत कर रहा हूँ। किंतु जिन विषयों पर पहले से ही सामग्री उपलब्ध है उन विषयों पर पुनः नहीं जाऊंगा। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के आधार पर आप उन सामग्रियों तक सहज ही पहुंच सकते हैं। आइए अब हम ग्रंथ आरंभ करते हैं। निधाय हृदि विश्वेशं विधाय गुरुवंदनं बालानां सुखबोधाय क्रियते तर्कसंग्रहः। निधाय हृदि विश्वेशं विधाय गुरुवंदनं बालानां सुखबोधाय क्रियते तर्कसंग्रहः। यह मंगलाचरण श्लोक है। हमारी सनातन परंपरा के अनुसार ग्रंथकार जब ग्रंथ आरंभ करता है तब मेरा ग्रंथ निर्विघ्न परिसमाप्त हो, इस कामना से मंगलाचरण करता है। अतः अन्नम भट्ट भी ग्रंथ के आरंभ में मंगलाचरण करते हैं। आइए इसका अर्थ समझते हैं। निधाय हृदि विश्वेशम अर्थात विश्वेशम हृदि निधाय, विश्वेश को हृदय में धारण करके। विश्वेश शब्द का अर्थ होता है जगत का स्वामी, सर्वशक्तिमान ईश्वर। काशी में विराजमान भगवान विश्वनाथ का ही नाम विश्वेश भी है। अतएव वाराणस्याम तो विश्वेशम ऐसा कहा गया है। क्योंकि अन्नम भट्ट ने काशी में रहकर विद्या अध्ययन किया, अतएव वे भगवान विश्वेश का ध्यान कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हृदय हृदय में निधाय विशेष रूप से धारण करके। गुरुवंदनम विधाय, गुरोः वंदनम गुरुवंदनम, गुरु की वंदना विधाय करके।
बालानाम सुखबोधाय। बालानाम यहाँ बालक शब्द का अर्थ है ग्रहण धारण पटु, न तो स्तनंधय। अर्थात जो विद्या को ग्रहण कर सकता है और अभ्यास से उस विद्या को धारण कर सकता है, ऐसा जिज्ञासु यहाँ बालक शब्द का अर्थ है, न कि दूध पीने वाला बालक। मित्रों, यहाँ पर बालक शब्द का दूसरा भी अर्थ प्रसिद्ध है। अधीत व्याकरण काव्यकोशत्वे सति अनधीत न्यायशास्त्रत्वं बालकस्य लक्षणम। अर्थात जिसने व्याकरण, काव्य और कोश का अध्ययन किया है और न्यायशास्त्र का अध्ययन नहीं किया है, उसे बालक कहा जाता है। व्याकरण, काव्य और कोश पढ़ने का अर्थ यह नहीं कि वह उन शास्त्रों का पारंगत विद्वान हो गया हो, किंतु व्याकरण जानने का अर्थ उसको प्रकृति प्रत्यय, विभक्ति आदि का परिचय होना चाहिए। काव्य को पढ़ने का अर्थ उसको अन्वय एवं वाक्य रचना का ज्ञान होना चाहिए। कोश को पढ़ने का अर्थ उसको पर्यायवादी शब्दों का ज्ञान होना चाहिए। तात्पर्य यह हुआ कि उसको संस्कृत भाषा का सामान्य ज्ञान होना चाहिए। अर्थात ऐसा व्यक्ति जो संस्कृत भाषा के प्रयोग के नियमों को सामान्य रूप से जानता हो और जिसने न्यायशास्त्र का अध्ययन नहीं किया है, वही यहाँ पर बालक शब्द का अर्थ है। ऐसे बालकों को सुखबोधाय, सुखाय बोधः सुखबोधः, तस्मै सुखबोधाय, अर्थात सुखपूर्वक न्याय Vaisheshik दर्शन में प्रतिपादित पदार्थों का यथार्थ बोध कराने के लिए तर्क संग्रह क्रियते। तर्क संग्रह नामक ग्रंथ की रचना किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? मया। इस पद का यहाँ पर अध्ययन करना चाहिए। मया अर्थात अन्नम भट्टेन, अन्नम भट्ट के द्वारा किया जाता है। मित्रों, अब हम तर्क संग्रह शब्द का अर्थ विचार करते हैं। तर्क्यन्ते प्रतिपाद्यन्ते इति तर्काः, अर्थात जिनका न्याय Vaisheshik दर्शन में प्रतिपादन किया गया है वही तर्क पद का अर्थ है। अर्थात द्रव्य गुण आदि सप्त पदार्थ, उन पदार्थों का जिस ग्रंथ में संग्रह किया गया है वह ग्रंथ है तर्क संग्रह। किंतु प्रश्न यह है कि पदार्थों का संग्रह किस प्रकार से किया गया है? तब त्रिविधा चास्य शास्त्रस्य प्रवृत्ति उद्देशो लक्षणं परीक्षा च। न्याय भाष्यकार के इस वचन के अनुसार उद्देश्य, लक्षण और परीक्षा के द्वारा पदार्थों का संग्रह किया गया है। अर्थात इस ग्रंथ में पदार्थों का उद्देश्य, लक्षण और परीक्षा की गई है।
अब प्रश्न आएगा कि उद्देश्य, लक्षण और परीक्षा का अर्थ क्या है? तब कहते हैं, नामना पदार्थ संकीर्तनम उद्देश्य, अर्थात पदार्थों का नाम बताना यही उद्देश्य है। कई छात्र उद्देश्य और उद्देश्य इन दोनों को एक ही समझ लेते हैं, किंतु उद्देश्य और उद्देश्य दोनों शब्दों के अर्थ में महान भेद है। उद्देश्य शब्द का अर्थ प्रसिद्ध ही है और उद्देश्य शब्द का अर्थ है नाम का उल्लेख करना। जैसे सात पदार्थ हैं, द्रव्य, गुण, कर्म इत्यादि। इस वचन में केवल पदार्थों का नाम मात्र का उल्लेख किया गया है, अतः यह उद्देश्य है। लक्षण, असाधारण धर्मो लक्षणम। असाधारण धर्म को लक्षण कहते हैं। मित्रों, लक्षण एवं लक्षण के दोषों को समझाने के लिए एक वीडियो सामग्री निर्मित है, उसको आप अवश्य देखें। परीक्षा, हमने जो लक्षण बनाया है वह सही है कि नहीं, उसका परीक्षण करना ही परीक्षा है। मित्रों, तर्कसंग्रह ग्रंथ में पहले पदार्थों का नाम बताया है, फिर पदार्थों का लक्षण किया गया है। जब हम लक्षण को जानते हैं तब उसकी परीक्षा भी करते हैं। अतः इस ग्रंथ का नाम तर्कसंग्रह सार्थक है। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष समवाय भावाः सप्त पदार्थाः। द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष समवाय और अभाव, ये Nyaya Vaisheshik दर्शन में प्रतिपादित सात पदार्थ हैं। पदार्थ का लक्षण है पदजन्य प्रतीति विषयत्वं पदार्थस्य लक्षणम। अभी हम लक्षण की चर्चा नहीं करेंगे, दूसरे चरण में किया जाएगा, अभी आप याद करें। आगे बढ़ते हैं। तत्र द्रव्याणि पृथिव्यप तेजो वायु आकाश काल दिगात्म मनांसि नवैव, अर्थात पृथ्वी, अप अर्थात जल, तेज, वायु, आकाश, काल, दिक अर्थात दिशा, आत्मा और मन, ये नौ द्रव्य हैं। द्रव्य का लक्षण है गुणवत्तम द्रव्य से लक्षणम। द्रव्य के परिचय के लिए द्रव्य परिचय नाम का वीडियो आप देख सकते हैं। द्रव्य के बाद दूसरा पदार्थ है गुण। गुण चौबीस हैं। गुणों के परिचय के लिए भी गुण परिचय नाम का वीडियो देखें। तीसरा पदार्थ है कर्म। कर्म पांच है, उत्क्षेपण, अपक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण और गमन। कर्म के परिचय के लिए भी वीडियो सामग्री पहले से ही निर्मित है। चतुर्थ पदार्थ है सामान्य। सामान्य का दूसरा नाम है जाति। कर्म और सामान्य का परिचय एक ही वीडियो में देख सकते हैं।
पंचम पदार्थ है विशेष। विशेष के परिचय के लिए भी सामग्री उपलब्ध है। षष्ठ पदार्थ है समवाय। समवाय एक संबंध है। समवाय को भी समवाय परिचय नामक वीडियो से जानें। सप्तम पदार्थ है अभाव। अभाव के परिचय के लिए भी सामग्री उपलब्ध है। मित्रों, आगे हम पृथ्वी आदि द्रव्यों का क्रमशः ग्रंथ के आधार पर निरूपण करेंगे। आप तब तक सप्त पदार्थों का परिचय ठीक से कर लीजिए। आपको यह वीडियो कैसा लगा, अपना मंतव्य अवश्य कमेंट करें। धन्यवाद।